अगर आप Tarot में Occultt में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए पिक अ Card Reading. इस बारी की पिक अ Card Reading का टॉपिक है नेक्स्ट इन Your Career. तो प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड, करियर से रिलेटेड कोई भी चीज़ अगर आपको बॉदर कर रही है, परेशान कर रही है, या फिर अदरवाइज़ भी सिंपली आप जानना चाहते हैं कि आगे आपके करियर में क्या होगा, वो फाइनेंशियल गेन जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, चाह रहे थे, आपको मिलेगा नहीं मिलेगा, ग्रोथ प्रोग्रेस होगी नहीं होगी, तो इस तरीके के तमाम थॉट्स अगर प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड आपके मन में आ रहे हैं और आप जानना चाहते हैं इन्हीं सब चीज़ों के बारे में, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इन्हीं सब चीज़ों को जानने के लिए आपको इन तीनों में से एक पाइल को चूज़ करना है। पाइल सिलेक्शन के लिए मेरे पास दो ऑप्शंस हैं। First is intuitive method and the other one is आपका बर्थ मंथ। तो सबसे पहले इंट्यूटिव मेथड के हिसाब से देखते हैं। Pile 1 में हमारे पास ग्रीन Crystal Ball है, Pile 2 में हमारे पास Yellow Crystal है एंड Pile 3 में हमारे पास White Crystal है। तो आपने आंखें बंद करनी है, अपने प्रोफेशनल फ्रंट के बारे में सोचना है और आंखें खोलते ही जो भी पाइल, जो भी क्रिस्टल आपको सबसे पहले दिखता है या फिर अट्रैक्ट करता है, आपने उसको चूज़ कर लेना है। आपने यहाँ पर बिल्कुल भी लॉजिकली चीज़ों को नहीं एनालाइज करना, आपने कलर शेप से नहीं बायस होना। अगेन जो भी क्रिस्टल पाइल आपको सबसे पहले दिखता है, सबसे पहले अट्रैक्ट करता है, आपने उसको चूज़ कर लेना है। और अगर आपको इंट्यूटिव मेथड डिफ़िकल्ट लगता है तो आप अपने बर्थ मंथ के हिसाब से भी पाइल को चूज़ कर सकते हैं। और अगर आपका बर्थ जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर में से किसी भी एक मंथ में होता है तो आपके लिए Pile 1 है। और अगर आपका बर्थ फरवरी में, अगस्त, नवंबर में से किसी भी एक मंथ में होता है तो आपके लिए Pile 2 है। और अगर आपका बर्थ मार्च, जून, सितंबर, दिसंबर में से किसी भी मंथ में होता है तो आप लोगों के लिए Pile 3 है। I hope कि आपने पाइल चूज़ कर लिया है और अगर नहीं करा है तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। You can take your own time in choosing the pile. ये एक टाइमलेस रीडिंग है, तो जब भी, भी ये थॉट आपके मन में आता है, ये रीडिंग आपके सामने आती है, आपके इस सवाल का जवाब या फिर आपके करियर में नेक्स्ट क्या होगा इसके बारे में आपको आप जान सकते हैं। तो चलिए जी, आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। अगर आपने Pile 1 यानी कि ग्रीन Crystal Ball को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर में से किसी भी मंथ में होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 1 की कार्ड्स क्या कहते हैं, आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, करियर में आगे क्या होगा।
तो फ्यूचर को जानने से पहले एक नज़र हम पीछे मुड़कर देख लेते हैं, अभी हाल फिलहाल क्या सिचुएशन है उसके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, हाल फिलहाल कुछ बहुत प्रॉब्लम या फिर बहुत इश्यूज नहीं होते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट पास्ट के लिए द वर्ल्ड का कार्ड कहता है किसी चीज़ को आपने एंड किया, आगे बढ़े या फिर एक कंप्लीशन क्लोज़र किस चीज़ का हुआ और कहीं एक you know appreciation recognition भी कुछ पाइल वन को हो सकता है मिली हो। यहाँ पर देखिए दगास का कार्ड भी कहीं एक बहुत ही सक्सेस या फिर विक्ट्री की बात करता है। म्यूज़ का कार्ड भी ओवरऑल हैप्पीनेस जॉय की बात करता है। तो पास्ट में चीज़ें ठीक ठाक थी, बढ़िया थी। इनफैक्ट यहाँ पे द वर्ल्ड का कार्ड कहता है कि कुछ नहीं हो सकता है आउट ऑफ द कंट्री भी अपने काम को लेकर जाना चाहा, यानी कि इंटरनेशनल मार्केट एक्सप्लोर करी, अपने वर्क को ग्लोबल लेकर जाना चाहा, कहीं आउट ऑफ द कंट्री कुछ कनेक्शंस आपके बने, कुछ डीलिंग्स आपकी हुई, तो कुछ activity out of the country आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रहती हुई दिख रही है पास्ट में। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आपने ट्रैवल किया, कुछ के लिए हो सकता है कि अच्छी एक ऑफर आपको आई, अच्छा एक प्रपोजल आपको आउट ऑफ द कंट्री से आया। एंड कहीं इनिशियली थोड़ा सा आपने टाइम लगाया होगा, भाई आपको क्या करना चाहिए, कैसे चीज़ों को करना चाहिए। नॉर्मली हम सभी लोग ऐसा करते हैं, अगर कोई स्पेशली स्पेसिफिकली ऑफ़र आती है या प्रपोजल आता है तो हम सोचते हैं। और यहाँ पे पाथ्स अननोन का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि आपने थोड़ा सा you know अब आप क्या रास्ता लें, क्या you know direction ले, इसके बारे में सोचा या फिर इस पे थोड़ा सा आपने टाइम स्पेंड किया। और यहाँ पे टू ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि या तो किसी की तरफ से बहुत एक सपोर्टिव एनर्जीज थी, या फिर you know partnership में आपने काम करना चाहा, या हो सकता है कोई आपके लव्ड वन, क्लोज वन या फिर अदरवाइज कोई भी हो सकते हैं आपके साथ पार्टनरशिप में काम करना चाह रहे थे, या फिर देखिए अगर पार्टनरशिप नहीं थी तो सिंपली किसी लव्ड वन, क्लोज वन की तरफ से काफ़ी एक सपोर्टिव एनर्जीज थी। आपकी मदर भी हो सकते हैं, आपके स्पाउस भी हो सकते हैं, बच्चे भी हो सकते हैं। एंड यहाँ पर देखिए ओरेकल से भी ये कार्ड कहीं एंडिंग बिगनिंग की बात करता है। तो नटशेल में अगर हम पीछे देखें तो किसी लेवल पे किसी भी तरीके से एंडिंग बिगनिंग हुई और इस एंडिंग बिगनिंग का connection out of the country से रिलेटेड रहता हुआ दिख रहा है ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें। और कुछ के लिए हो सकता है कि कोई एक फेज़ आपकी प्रोफेशनल फ्रेंड में एंड हुआ। अब यहाँ पे कुछ के लिए हो सकता है कोई प्रोजेक्ट एंड हुआ, कुछ के लिए हो सकता है आपने किसी जॉब को एंड किया, नई जॉब को आपने ज्वाइन किया, कुछ के लिए कोई टीम हो सकती है। तो फिर से मैं कहूँगी एंडिंग बिगनिंग सबके लिए डिफर करेगी। तो मेजरली दो चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं।
एक तो आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी, कोई चीज़ हुई और एक एंडिंग बिगनिंग। और मैंने अभी बताया कि एंडिंग बिगनिंग सबके लिए डिफर करेगी। एंड यस, तीसरी चीज़ और दिख रही है, या तो किसी लव्ड वन का सपोर्ट रहा, या फिर किसी के साथ पार्टनरशिप में आपने काम करना चाहा, या फिर कोई और आपके साथ पार्टनरशिप में काम करने में इंटरेस्टेड थे। और ओवरऑल देखिए ठीक ठाक सी एनर्जीज दिख रही हैं, कुछ भी ऐसे मेजर परेशानी, छोटी मोटे इश्यूज और प्रॉब्लम्स तो लाइफ में रहते ही हैं, लेकिन मेजर इशू प्रॉब्लम नहीं रहता हुआ दिख रहा है पास्ट में। एंड अभी के लिए देखिए यहाँ पे सोलर का कार्ड है और सेटिंग योर कोर्स का कार्ड है, तो कहीं डीपर लेवल के लिए बहुत ज़बरदस्त एक ऊर्जा, बहुत ज़बरदस्त एक एनर्जी, बहुत ज़बरदस्त एक पॉजिटिविटी अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड आप महसूस कर रहे हैं। हालांकि देखिए सरफेस लेवल के लिए द फूल का कार्ड कहता है, लिटरली अगर हम देखें तो कुछ बेवकूफ़ियाँ या तो हो रही हैं या फिर you know आप बहुत ज़्यादा ही इन द मोमेंट में रह रहे हैं। जो अभी अच्छी चीज़ें हैं आप उतना इतना ज़्यादा उसी पे फोकस करके ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं, या फिर आप you know अच्छे से प्लानिंग नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए फूल का कार्ड एक तो इमेच्योर एनर्जीज की बात करता है, ये आपकी तरफ से भी हो सकती हैं या फिर कोई आपके वर्क फ्रंट में है उनकी भी इमेच्योर एनर्जीज हो सकती हैं। और दूसरी चीज़, ये कार्ड बिना सोचे समझे चीज़ों को करने की बात करता है, यानी कि प्रॉपर प्लानिंग, प्रॉपर होमवर्क आप नहीं कर रहे हैं, क्योंकि डीपर लेवल के लिए यहाँ पर सन का कार्ड है। तो मैं आपको यही कहूँगी कि या तो ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं, और यहाँ पे सेटिंग योर कोर्स का कार्ड कहता है कि आप अपनी तरफ से बहुत एक लॉन्ग टर्म का प्लान करते हुए दिख रहे हैं। कभी-कभी होता है ना, हमें ऐसे लगता है कि हम सब कुछ ठीक कर रहे हैं, हम बिल्कुल राइट हैं, और हम अपनी राइट वाली एनर्जी में इतना ज़्यादा फिक्सेटेड हो जाते हैं, यानी कि जो कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, कि हम दूसरा पहलू नहीं देख पाते हैं। और यहाँ पर देखिए फिर से कहूँगी ओवर कॉन्फिडेंस का ज़्यादा एक मुझे एस्पेक्ट नज़र आता हुआ दिख रहा है। तो अगर इस तरीके की एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। देखिए पॉजिटिव एनर्जी रखना बहुत अच्छी बात होती है। इनफैक्ट जब हम पॉजिटिव होते हैं तो बहुत सारी चीज़ों को हम अच्छे से मैनेज कर पाते हैं। एंड पॉजिटिविटी का मतलब ये नहीं होता है कि हमारी लाइफ में सब कुछ बहुत बढ़िया हो रहा है, ये बहुत एक मिस कंसेप्ट है लोगों के माइंड में। अच्छा जी, पॉजिटिव मतलब सब बढ़िया, पॉजिटिव एटीट्यूड होता है। पॉजिटिव और नेगेटिव तो लाइफ में होता ही रहता है। हम घर से बाहर निकलते हैं, हमें रेड लाइट मिलती है, रेड लाइट में हम क्या करते हैं, हम क्रिब करते हैं, तो हम उस सिचुएशन को नेगेटिवली डील कर रहे हैं। हम उसको एक्सेप्ट करते हैं, हम अपना माइंड पॉजिटिव चीज़ों में डाइवर्ट करते हैं, तो you know एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको यही कहूँगी कि सिचुएशन जो भी हो पॉजिटिव एटीट्यूड ज़रूर रखें, लेकिन इन द प्रोसेस आप चीज़ों को कैजुअली ना लें, आप चीज़ों को फॉर ग्रांटेड ना लें, मैच्योरिटी से चीज़ों को डील करें। किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप श्योर नहीं हैं तो जिन इंसान को आप ट्रस्ट करते हैं उनसे ज़रूर आप एक बारी बात कर लें, डिस्कस कर लें। अब देखिए फ्यूचर में अगर हम देखें तो यहाँ पे क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि आगे चलकर आप काफ़ी चीज़ों को लेकर इमोशनल हो सकते हैं, बहुत सेंटिमेंटल हो सकते हैं। और हमने यहाँ पर देखा भी कि किसी लव्ड वन के साथ या तो आप you know partnership कर रहे हैं, और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि प्रोफेशनल फ्रंट में किसी इंसान के लिए आप बहुत एक लव अफेक्शन महसूस कर रहे हैं। ये कोई you know same gender के भी हो सकते हैं, ऑपोजिट सेक्स का भी बंदा हो सकता है जिसकी तरफ आप अट्रैक्ट हो रहे हैं या वो आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। और कहीं देखिए यहाँ पर ये भी हो सकता है कि आपके बहुत मूड स्विंग्स हो रहे हैं, आप इमोशनली उतना स्ट्रांग नहीं रह रहे हैं। हालांकि देखिए अगर यहाँ पे हिलारियन के कार्ड में देखूं और डिवाइन गॉड का कार्ड में देखूं तो ये कार्ड्स कहते हैं कि बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील करने की ज़रूरत है और बहुत विजडम के साथ चीज़ों को डील करने की ज़रूरत है। इनफैक्ट जो भी आपकी गट फीलिंग कहती है, जो भी आपकी इंट्यूशन कहती है, उसको आप ना इग्नोर करें। तो यहाँ पर देखिए गॉड, डिवाइन एनर्जीज़ का कार्ड और कहीं हिलेरियन का कार्ड, इन्हीं दोनों को कंबाइन करके या इन्हीं दोनों एनर्जीज़ को कंबाइन करके चीज़ों को डील करने की बात करता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ऐसी ही एनर्जीज़ के साथ चीज़ों को कर रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए आप थोड़ा सा इमोशनली ज़्यादा अटैच हो रहे हैं चीज़ों से, या फिर अगर आपको लगे कि आप ज़्यादा इमोशनल हो रहे हैं तो आप इस चीज़ का ख्याल रखें कि आपने ओवर इमोशनल नहीं होना है, ओवर अटैच नहीं होना है और कहीं हार्ट और माइंड का बैलेंस रखते हुए ही चीज़ों को करना है। फिर से कहूँगी कुछ के लिए हो सकता है कि ऐसी एनर्जीज़ हैं, कुछ के लिए यहाँ पे कार्ड आपको गाइड कर रहे हैं और जो भी आप डीपर लेवल के लिए महसूस कर रहे हैं, सरफेस लेवल के लिए थोड़ा सा इमोशनल, थोड़ा सा सेंटिमेंटल आप होते हुए दिख रहे हैं, मूड स्विंग्स आपके होते हुए दिख रहे हैं। अब हम आगे चलकर देखें तो यहाँ पे फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि कुछ कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन सिनेरियोज रह सकते हैं, क्योंकि ये माइनर आर्काना का कार्ड है, बहुत you know major issues की बात नहीं करता है और ये कहीं एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट की भी बात करता है। तो बहुत ज़बरदस्त एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट या तो आप रख रहे हैं या फिर एक उलझन मन में किसी चीज़ को लेकर रह सकती है, दुविधा रह सकती है या एक you know conflict रह सकता है। अब देखिए कुछ के लिए एक्सटर्नल फ्रंट पे कॉन्फ्लिक्ट रह सकता है, होता है ना कभी भी कभी कभी कोई हम काम करते हैं तो छोटे मोटे ऑब्स्टिकल्स होते हैं, छोटे मोटे इश्यूज होते हैं, वो वाली एनर्जी रह सकती है। और सरफेस लेवल पे जो भी हो रहा हो, यहाँ पे will wisdom mind का कार्ड कहता है कि बहुत माइंड से, बहुत you know logically चीज़ों को डील कर रहे हैं। एंड अगेन देखिए यहाँ पे ट्रैवल का कार्ड भी आगे बढ़ने की बात करता है, तो डेफिनेटली देखिए ग्रोथ हो रही है, प्रोग्रेस हो रही है, ये मैं आपको कह सकती हूँ। लेकिन बहुत एक स्मूथ ग्रोथ प्रोग्रेस हो सकता है ना हो, उसमें इश्यूज रहेंगे छोटे मोटे, उसमें छोटे मोटे you know अड़चने रहेंगी। और अगर आप प्रमोशन या इस तरीके का कुछ भी जानना चाह रहे हैं या फिर वो चीज़ आपके माइंड में है, तो देखिए बहुत क्लियरली यहाँ पर येस का आंसर नहीं है। एंड यहाँ पर कोई मनी का भी कार्ड नहीं है, तो मनी से रिलेटेड भी मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत फाइनेंशियली चीज़ें ग्रेट हो रही हैं। मनी का कार्ड होता तो डेफिनेटली मैं कहती कि मनी से रिलेटेड स्पेसिफिकली चीज़ें बहुत अच्छी हो रही हैं, वो नहीं हमें दिख रहा है। बट येस, जो चीज़ हमें दिख रही है कि एक मूवमेंट फॉरवर्ड होता हुआ दिख रहा है, आप अपने करियर में पीछे नहीं जा रहे हैं, आप आगे जा रहे हैं। और साथ ही साथ will wisdom mind का कार्ड कहता है कि बहुत ज़बरदस्त एक डिटर्मिनेशन, will power रखने की ज़रूरत पड़ेगी, करेजियसली चीज़ों को डील करने की ज़रूरत पड़ेगी। इनफैक्ट अगर थोड़ा सा भी आपने गिव अप किया, थोड़ा सा भी अगर आप हिम्मत हारेंगे, थोड़ा सा भी आप केयर फ्री कैजुअल होंगे, जो कि अभी मुझे दिख रही हैं एनर्जीज, तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। लेकिन अगर आपने अभी से ही will power रखी, डिटर्मिनेशन रखी, मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील किया, हार्ट और माइंड का बैलेंस रखा, और कोई चीज़ अगर नहीं आप श्योर हो पा रहे हैं, नहीं समझ में आ रही है, तो जिस इंसान को आप बहुत ट्रस्ट करते हैं, बहुत एक्सपीरियंशियल हैं, उनसे डिस्कस करते हुए चीज़ों को आगे बढ़ाया, तो जो कॉन्फ्लिक्ट्स आगे हैं उनको भी आप बहुत इजीली ओवरकम कर पाएंगे। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि ये कॉन्फ्लिक्ट्स भी नहीं होंगी अगर आप करंट सिचुएशन में कुछ चेंजेस ले आते हैं। और वो चेंजेस मैंने अभी बताया, will power, determination, maturity and heart और माइंड का बैलेंस। और अगर नहीं करते हैं तो भी कुछ ऐसे बहुत मेजरली ख़राब बिल्कुल भी नहीं होता हुआ दिख रहा है। बट येस, फिर छोटे मोटे चैलेंजेस, छोटी मोटी कॉन्फ्लिक्ट्स आपको फेस करनी पड़ सकती हैं। और दोनों ही सिनेरियो में कहीं एक पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड होती हुई दिख रही है। यहाँ पे बहुत ही क्लियरली कार्ड्स कह रहे हैं कि एक you know growth progress हो रही है। और इनफैक्ट देखिए अभी जो आपकी इमेच्योर या ओवर कॉन्फिडेंट वाली एनर्जीज हैं, इनको आप मैच्योरिटी के साथ डील करते हैं तो वो एक प्रमोशन या एक जैसे बोलते हैं ना अथॉरिटी पावर पोजीशन भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ये था Pile 1 आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपने Pile 2 यानी कि Yellow Crystal को चूज़ किया है, या फिर आपका बर्थ फरवरी में, अगस्त, नवंबर में से किसी भी मंथ में होता है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 2 की कार्ड्स क्या कहते हैं, आपके करियर में नेक्स्ट क्या होने वाला है।
तो फ्यूचर को देखने से पहले एक नज़र अभी क्या हो रहा है, पास्ट में क्या हो रहा था उसको देख लेते हैं। और यहाँ पे देखिए पास्ट के लिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है सेवन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि पास्ट में आपके करियर में काफ़ी चैलेंजेस, काफ़ी इश्यूज, मसले रहे होंगे, इतने ज़्यादा कि एक टाइम आया होगा आपने गिव अप कर दिया होगा, यानी कि आपको ऐसा लगा कि भाई अब वो स्ट्रेंथ, वो स्टैमिना आपके अंदर नहीं है इन इश्यूज, इन मसलों से डील करने के लिए। एंड कहीं देखिए ये इश्यूज़, ये मसले सबके लिए डिफ़र कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे पेथ्रो का कार्ड कहता है कि कहीं कुछ चीज़ें हो सकता है आपको पता नहीं थी, आप बिल्कुल इग्नोरेंट थे, वो आपके सामने आई, या कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कुछ सीक्रेट्स थे आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, और ये सीक्रेट्स भी सब पाइल टू के लिए डिफ़र करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके को वर्कर्स आपसे कुछ छुपा रहे थे, या फिर अगर आप कॉर्पोरेट सेक्टर में हैं तो कुछ रूल्स रेगुलेशंस के बारे में आप नहीं जानते थे। अगेन देखिए किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की बहुत सारी चीज़ें आपसे हिडन थी, आपको नहीं पता थी या फिर आपको वो अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, वो चीज़ें आपको पता लगी जब उन चीज़ों को लेकर एक जानकारी हुई या फिर वो सीक्रेट्स आपके सामने आए तो काफ़ी आपको प्रॉब्लम हुई, काफ़ी इश्यूज़ भी रहे। आर्कएंजल गैब्रियल का कार्ड कहता है जो भी उस टाइम पे रहा आपने बहुत अच्छे से कम्युनिकेट किया अपने कोवर्कर्स को, कोलीग्स को, या you know in general के लिए मैं कहूँगी कि कम्युनिकेशन स्किल्स ने काफ़ी चीज़ों को सॉर्ट आउट किया। आप जो भी फील कर रहे थे, महसूस कर रहे थे, आपने एक्सप्रेस किया, आपने खुल के उस चीज़ को you know बोला, उसके लिए स्टैंड्स भी लिए। एंड लाइटनिंग बॉल्ट का कार्ड कहता है कि किसी लेवल पे किसी तरीके का एक you know issues, मसले भी अगेन मैं कहूँगी रहे। अगर पार्टनरशिप में आप काम कर रहे थे तो पार्टनरशिप में एक डिस्टेंस आया, या पार्टनरशिप टूटी, या किसी भी तरीके से कुछ you know टूटा और बहुत सडन ये रहा होगा, इतना ज़्यादा कि आप समझ भी नहीं पाए होंगे चीज़ों को। एंड कहीं फैमिली ट्रेडिशंस या जो भी पास्ट में आपके एक्सपीरियंसेस थे उन्होंने बहुत हेल्प किया इसी चीज़ के साथ डील करने के लिए। यहाँ पे देखिए ओथेलो का कार्ड कहीं फैमिली की बात करता है, फैमिली ट्रेडिशंस की बात करता है, जो पास्ट में हमारे एंसेस्टर्स ने किया, हमारे बड़ों ने किया, उनसे जो चीज़ें हम सीखते हैं या फिर वो जो चीज़ें हमें सिखाती हैं, वो एक सीख ने काफ़ी हेल्प किया इसी चैलेंजिंग फेज को डील करने के लिए, इन्हीं मुश्किलों को पॉजिटिवली अगेन मैं कहूँगी डील करने के लिए। फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है इसीलिए कुछ चेंजेस भी आपने अपने करियर में करे या फिर कुछ चेंजेस आए। अब देखिए फिर से ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपने जॉब चेंज करी, स्पेशली स्पेसिफिकली अगर आप जॉब करते हैं और बिज़नेस है तो बिज़नेस में भी you know आपने जगह चेंज करी या फिर नए तरीके से काम करना चाहा और बिज़नेस में भी जो भी छोटे मोटे चेंजेस हम कर सकते हैं या हो सकते हैं वो आपने किए और कहीं you know in changes की वजह से आपको बहुत एक उम्मीद होने लगी कि अब सब कुछ बढ़िया हो जाएगा। और इनिशियली जब ये चेंजेस आपने करे तो चीज़ें भी आपको काफ़ी बेहतर लगी होंगी। एंड इन चेंजेस के लिए या फिर अदरवाइज़ भी किसी का सपोर्ट, किसी की तरफ से एक कोऑपरेटिव एनर्जीज रही, ये सब के लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि जो लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनकी तरफ से एक कोऑपरेटिव एनर्जीज रही, एक सपोर्ट रहा। कुछ के लिए आपके किसी लव्ड वन का किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से हेल्प सपोर्ट रहा। कुछ के लिए हो सकता है अगेन आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है जिन्होंने इस टाइम पे आपको सपोर्ट किया, जिन्होंने इस टाइम पे आपको हेल्प करी, या फिर उनकी तरफ से बहुत एक कोऑपरेटिव एनर्जीज हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि अगेन जो आपके कोवर्कर्स हैं उनके साथ बहुत एक अच्छी बॉन्डिंग रही, एक टीम वर्क के साथ आपने चीज़ों को डील किया। अभी हाल फिलहाल के लिए देखें तो यहाँ पे देखिए four of roses, views of the ego and eight of swords reverse के कार्ड्स कहते हैं कि कोई इंसान आपके वर्क फ्रंट में हो सकता है जो थोड़े से सेल्फिश हैं, जो थोड़े से मीन हैं, जो सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं और लिटरली हो सकता है कि ईगो के भी वजह से कुछ इश्यूज, कुछ मसले आप फेस कर रहे हैं इतने ज़्यादा कि पीछे कुछ टाइम पे या फिर अभी एक हेल्पलेस होपलेस वाली फीलिंग आप महसूस कर रहे हैं, कहीं इन्हीं चीज़ों में से बाहर निकलना चाह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए फ्यू का कार्ड कहता है कि मनी, पैसा, गेन या फिर इन्हीं सब चीज़ों को लेकर अगेन किसी भी लेवल पे इश्यूज, मसले रह रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि वेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से, फाइनेंसेस के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें डीपर लेवल पे ठीक हैं, लेकिन रिलेशनशिप्स या फिर होता है ना जो लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके साथ काम करते हैं, उनके साथ नहीं इतना अभी कोऑर्डिनेशन हो पा रहा है, या फिर उनकी वजह से इश्यूज़ हैं, या फिर वर्क फ्रंट में लिटरली पॉलिटिक्स चल रही है, या you know अगर पॉलिटिक्स नहीं चल रही है तो कोई इंसान है जो बहुत सेल्फिश है और आपको let down कर रहे हैं, आप इतना काम कर रहे हैं और आपको वो क्रेडिट नहीं मिल रहा, वो क्रेडिट कोई और लेकर जा रहा है। तो देखिए अगेन अनगिनत you know possibilities हो सकती हैं, लेकिन कहीं किसी इंसान के साथ खासकर रिलेशनशिप की वजह से या फिर किसी इंसान की वजह से, लोग की वजह से, लोग मतलब इंसान की वजह से इश्यूज मसले रह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए अगेन रीज़न हो सकता है प्रॉफिट, क्रेडिट नहीं मिल रहा है, और कुछ के लिए हो सकता है कि डीपर लेवल के लिए फाइनेंशियली चीज़ें ठीक है और कहीं इसी सिचुएशन में से आप निकलना चाह रहे हैं, काफ़ी बंधा हुआ फील कर रहे हैं, लेकिन फिर भी आप you know उसमें से निकलने का एक एफर्ट कर रहे हैं। अब देखते हैं कि नेक्स्ट क्या होगा। तो देखिए जब भी भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, अगर आप अब से छः महीने बाद या छः साल बाद देख रहे हैं, उस टाइम पीरियड से नेक्स्ट सिक्स टू एट मंथ्स के लिए ये जो भी फ्यूचर कार्ड्स बता रहे हैं वो एप्लीकेबल है।
तो देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिखता है the Akashic field, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि बहुत एक अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटीज़ या फिर you know अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहेंगी। और यहाँ पे देखिए एवाज का कार्ड कहता है कि एक सपोर्ट भी रहेगा टीम मेंबर्स की तरफ से, या फिर कुछ के लिए कोवर्कर्स कोलीग्स हो सकते हैं, कुछ के लिए आपका कोई फैमिली पर्सन हो सकता है या कोई लव्ड वन क्लोज वन हो सकता है। और बहुत एक ट्रस्ट या तो आप रख रहे हैं या उनको आपके ऊपर है, और इसी ट्रस्ट के साथ, इसी लॉयल्टी के साथ, इसी टीम वर्क के साथ, इसी कोऑपरेशन और सपोर्टिव एनर्जीज के साथ आप you know आगे बढ़ सकते हैं। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कितना इस सपोर्ट को ले रहे हैं, आप कितना you know trust कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा इंसान अवेलेबल है जो बहुत ट्रस्टवर्दी है, जो बहुत लॉयल है, जो आपको हेल्प भी करना चाहता है, सपोर्ट भी करना चाहता है। अगेन यहाँ पे देखिए अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए the high priestess का कार्ड कहता है कि शायद आप इन सब चीज़ों को उतना ज़्यादा नहीं अवेल कर रहे हैं, आप किसी लेवल पे विड्रॉ कर रहे हैं, आप किसी लेवल पे बैक सीट ले रहे हैं और बहुत ज़्यादा आप विजडम के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, आप इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, आप बहुत सोच समझ के चीज़ों को करना चाह रहे हैं। और हमने देखा था स्टार्टिंग में कि कुछ सीक्रेट्स आपको रिवील हुए थे, कुछ चीज़ें जो आपको नहीं पता थी आपको पता लगी, और कहीं फ्यूचर के लिए यहाँ पे हाई प्रीस्टेस का कार्ड सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करता है कि शायद you know आप बहुत कॉशियस हो रहे हैं कि भाई ये तो नहीं कि कोई आप से कुछ छुपा रहा है, यानी कि आप इतना ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, आप उतना फेथ नहीं रख पा रहे हैं अपने कोवर्कर्स कोलीग्स पे। तो देखिए किसी भी तरीके की एनर्जीज हो सकती हैं, सबके लिए डिफरेंट सिचुएशन रहेगी। लेकिन यहाँ पे हाई प्रीस्टेस रिवर्स का कार्ड कहता है कि वो एक एक्शन, वो एक इनिशिएटिव जो आप ले सकते हैं, जो आपको लेने चाहिए, आप नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ पाइल टू, तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि फिर से मैं कहूँगी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल रहेंगी आपको, टीम वर्क, टीम का सपोर्ट, कोऑपरेशन या फिर लव्ड वन या you know किसी फैमिली मेम्बर का भी एक कोऑपरेशन सपोर्ट अवेलेबल रहेगा, तो ज़रूर इस चीज़ को अवेल करें। और आगे चलकर देखिए यहाँ पे नॉदीज एंड इनिशिएशन के कार्ड्स कहते हैं कि कुछ इश्यूज, कुछ मसले डीपर लेवल के लिए रह सकते हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि जो भी सिचुएशन रहे, मनी, पैसे, फाइनेंसेस के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं। मैं ये भी कह सकती हूँ फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट आप होते हुए दिख रहे हैं, स्पेशली अगर अभी किसी के ऊपर भी फाइनेंशियल डिपेंडेंसी है, फाइनेंशियली आप you know इतने इंडिपेंडेंट नहीं है, तो एक फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस आती हुई दिख रही है। लेकिन कहीं कुछ चीज़ों को आपको सैक्रिफाइस करना पड़ सकता है, कुछ चीज़ों को आपको let go करना पड़ सकता है, एंड इन द प्रोसेस थोड़ा सा आप स्टक महसूस कर सकते हैं, थोड़ा सा आपको ऐसे लग सकता है कि भाई वो ग्रोथ, वो प्रोग्रेस नहीं हो रही है। तो नटशेल में देखिए यहाँ पर हमने देखा अभी व्यूज़ ऑफ द ईगो के कार्ड में कि किसी भी खास रिलेशनशिप की वजह से, ऑब्वियसली ये प्रोफेशनल फ्रंट की रीडिंग है तो प्रोफेशनल फ्रंट में भी में ही कोई ना कोई रिलेशनशिप होगा, कनेक्शन होगा या प्रोफेशनल एक you know connection होगा जिनके साथ इश्यूज मसले हो रहे हैं। और कहीं देखिए ये इश्यूज मसले किसी लेवल पे या तो आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं या फिर कुछ चीज़ों को आप let go कर रहे हैं और उसकी वजह से आप थोड़ा सा स्टक भी डीपर लेवल के लिए महसूस कर रहे हैं। और देखिए कहीं इमोशंस, फीलिंग्स के पॉइंट ऑफ व्यू से या ग्रोथ और प्रोग्रेस के पॉइंट ऑफ व्यू से हो सकता है कि नेक्स्ट सिक्स मंथ्स इतने ज़्यादा ग्रेट ना हो, बट मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों के पॉइंट ऑफ व्यू से, फाइनेंसेस के पॉइंट ऑफ व्यू से नेक्स्ट सिक्स मंथ्स काफ़ी अच्छे दिखते रहते हुए दिख रहे हैं। आपको पॉजिटिव आउटकम मिलता हुआ दिख रहा है और कहीं एक फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस या फाइनेंशियली चीज़ें काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं। तो ये था पाइल टू आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आपने पाइल थ्री यानी कि White Crystal को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ मार्च, जून, सितंबर, दिसंबर में से किसी भी मंथ में होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल थ्री की कार्ड्स क्या कहते हैं, आपके करियर में, प्रोफेशनल फ्रंट में नेक्स्ट क्या होने वाला है। तो सबसे पहले हम पास्ट को देखेंगे और पास्ट के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं ten of cups, the Buddha prepares and Zara. और ये कार्ड्स कहते हैं कि पीछे जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा था, कहीं एक हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन आप सरफेस लेवल के लिए महसूस कर रहे थे, डीपर लेवल के लिए कुछ चैलेंजेस थे या फिर बहुत पेशेंस रखते हुए आप अपना एफर्ट कर रहे थे, जो भी एक्शंस रिक्वायर्ड हैं, जो भी एफर्ट रिक्वायर्ड है वो आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कर रहे थे। होता है ना, हम अपना गोल बनाते हैं, अपना मकसद अपने सामने रखते हैं और उसके लिए जो भी रिक्वायर्ड होता है बहुत सब्र के साथ, बहुत पेशेंस के साथ, इनफैक्ट मैं कहूँगी बहुत कंटेंटमेंट के साथ आप उसके लिए एफर्ट कर रहे थे और आपको डीपर लेवल के लिए काफ़ी एक कॉन्फिडेंस था कि आपको पॉजिटिव आउटकम मिलेगा, पॉजिटिव एक रिजल्ट मिलेगा। एंड यहाँ पे देखिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड जहाँ एक तरफ हैप्पीनेस की बात करता है, जॉय की बात करता है, सेटिस्फेक्शन की बात करता है, वहीं प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी लोग काम कर रहे हैं you know उनके साथ एक बहुत ब्यूटीफुल अंडरस्टैंडिंग की भी बात करता है, टुगेदरनेस की बात करता है, कहीं टीम वर्क की बात करता है, कहीं एक कोऑपरेटिव सपोर्टिव एनर्जीज की भी बात करता है। तो देखिए पीछे फाइनेंसेस, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, मनी से रिलेटेड हो सकता है उतना गेन ना हो रहा हो, या फिर अगर हो भी रहा था तो जो एक सोर्स ऑफ हैप्पीनेस था वो आपके कनेक्शन ज़्यादा थे, आपकी नेटवर्किंग ज़्यादा थी। नेटवर्किंग इन द सेंस जो लोगों के साथ आपके कनेक्शन है उसकी वजह से एक कंटेंटमेंट, एक हैप्पीनेस आप ज़्यादा महसूस कर रहे थे। और फिर से मैं कहूँगी कुछ के लिए हो सकता है कि मनी, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों की तरफ से उतना गेन, उतना फ़ायदा नहीं हो रहा था, और अगर हो भी रहा था तो कहीं एक सेटिस्फेक्शन थी, या मैं कहूँगी नहीं भी हो रहा था या हो रहा था, एक सेटिस्फेक्शन रहती हुई दिख रही है। एंड जो भी आपका गोल रहा या है अभी भी, उसके लिए जहाँ फिर से मैं कहूँगी एक तरफ आपने एफर्ट करे, वहाँ काफ़ी चैलेंजेस भी आपने फेस करे। यहाँ पे द लुकआउट का कार्ड कहता है कि इश्यूज रहे, मसले रहे, कभी आपकी नाव डगमगाई, कभी you know आपको ऐसे लगा कि पता नहीं आप अपने मकसद को अचीव कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, तो कुछ you know issues, मसले या फिर मैं कहूँगी चैलेंजेस रहे, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए चैलेंजेस, इश्यूज, प्रॉब्लम्स डिफर रहें, डिफर करेंगी। लेकिन डीपर लेवल के लिए ऊरोज का कार्ड कहता है कि जो भी इशू मसला रहा आपने बहुत स्ट्रांगली, बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली हर चीज़ को डील किया, यानी कि आप घबराए नहीं, आप परेशान नहीं हुए। थोड़ा सा कभी इमोशनली आपने लो ज़रूर फील किया, थोड़ा सा आप ने कुछ चीज़ों को मिस किया, कुछ लोगों को मिस किया, या फिर थोड़ा सा मैं कहूँगी कि इमोशनली अगेन आपने लो फील किया, लेकिन फिर भी आपने हिम्मत नहीं हारी, आपने गिव अप नहीं किया, आपने बहुत स्ट्रेंथ स्टैमिना के साथ चीज़ों को डील किया। अब देखिए सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड पास्ट की बात करता है। हो सकता है कि पास्ट में कोई इंसान, कोई कनेक्शन था जिनकी वजह से आपको गेन हुआ, या फिर कोई भी आपका एक इमोशनल बॉन्ड था, आपने उनको पीछे काफ़ी मिस किया। या कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप पर्सनल फ्रंट में किसी के साथ एक लव अफेयर में थे। अब देखिए लव अफेयर सिर्फ रोमांटिक लव मैं नहीं कहूँगी, कहीं रिलेशनशिप्स पे ज़्यादा फोकस था और कहीं रिलेशनशिप्स पे फोकस की वजह से आपने प्रोफेशनल फ्रंट को निगलेक्ट किया, या फिर आपका प्रोफेशनल फ्रंट किसी लेवल पे निगलेक्ट हुआ और इसी वजह से इश्यूज, मसले हुए। लेकिन फिर से कहूँगी कि यहाँ पर ऊरोज का कार्ड कहता है कि जो भी सिचुएशन रही हो, पर्सनल फ्रंट में, रिलेशनशिप्स में इश्यूज, मसलों की वजह से, या फिर पास्ट में कोई चीज़ आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हुई उसकी वजह से, या you know again कोई भी रीज़न हो सकता है उसकी वजह से इमोशनली आपने लो फील किया, चैलेंजेस भी आए, मुश्किलें भी आई, लेकिन आपने बहुत बहादुरी के साथ करेजियसली, बोल्डली चीज़ों को डील किया। अब हाल फिलहाल की बात करें तो यहाँ पे गेबो का कार्ड अगर आप देख पा रहे हैं तो गणेश जी की इसमें पिक्चर है और गणेश जी कहीं ऑब्स्टिकल्स को क्लियर करने के लिए माने जाते हैं या फिर वो कहीं ऑब्स्टिकल्स को रिमूव करने को रिप्रेजेंट करते हैं। तो कहीं देखिए एक फेथ या तो जिन भी गॉड को आप मानते हैं उन पे मन ही मन आपको अभी रह रहा है, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कोई एक हायर फोर्स है, कोई यूनिवर्स की शक्ति है जो आपको बहुत स्ट्रेंथ स्टैमिना दे रही है, आपके ऑब्स्टिकल्स, आपकी मुश्किलों को कहीं क्लियर कर रही है। और queen of cups queen of roses का कार्ड कहता है या तो किसी फीमेल की तरफ से एक बहुत इमोशनल सपोर्ट, एक बहुत लव केयर आपको मिल रहा है, एक मोटिवेशन, एक इंस्पिरेशन मिल रही है, या फिर कोई फीमेल भी हो सकते हैं। और अभी भी देखिए कहीं एक हैप्पीनेस, एक जॉय आप रखते हुए चीज़ों को डील कर रहे हैं। और ये भी हो सकता है कुछ के लिए कि आप वो काम कर रहे हैं जो आपको बहुत एक हैप्पीनेस, जॉय देता है। होता है ना कभी-कभी हम मनी के लिए काम कर रहे होते हैं, हमारा एंड गोल होता है कि फाइनेंशियली you know हम एक फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव करें या फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस अचीव करें, और मोस्ट ऑफ द टाइम सबका फाइनेंशियल एक फ्रीडम ही गोल होता है। बट you know कभी कभार हम जो रियलिटी में, रियलिटी तो नहीं कहूँगी, जो हम डीपर लेवल के लिए चाहते हैं, जो चीज़ हमें बहुत एक हैप्पीनेस देती है, हम उसको परस्यू कर रहे होते हैं। हम मनी को लेकर इतने कंसर्न नहीं होते हैं या मनी हमारा एक अल्टीमेट गोल नहीं होता है। मनी गोल तो है ऑब्वियसली प्रोफेशनल फ्रंट में, लेकिन अल्टीमेट गोल नहीं है। अल्टीमेट गोल है जो हम मन से चाहते हैं या इंजॉय करते हैं, उसको हम अचीव कर पाएँ। तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं जहाँ पे सेटिस्फेक्शन, हैप्पीनेस, जॉय आपका गोल रहता हुआ दिख रहा है एंड इन्हीं एनर्जीज के साथ आप चीज़ों को परस्यू भी करते हुए दिख रहे हैं। अब फ्यूचर में देखें क्या हो रहा है, तो यहाँ पे डेथ रीबर्थ का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि कुछ चीज़ों को एंड करके नए सिरे से एक नई बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं, लेकिन इसी से रिलेटेड छोटे-मोटे चैलेंजेस रह सकते हैं। यहाँ पे डेथ का कार्ड रिवर्स है तो हो सकता है कि आप एक नई बिगनिंग करना तो चाह रहे हैं लेकिन पुरानी चीज़ों को let go नहीं कर पा रहे हैं, पुरानी चीज़ों के साथ आपकी अटैचमेंट है। और ये मोस्ट ऑफ द टाइम्स होता है कि हम आगे बढ़ना चाहते हैं लेकिन हमारा एक इतना कंफर्ट जोन होता है, जो भी हम कर रहे हैं हमारी इतनी एक अटैचमेंट होती है कि उसको हम let go नहीं कर पाते, और जब तक हम let go नहीं कर पाते हम आगे नहीं बढ़ पाते। तो ये दोनों चीज़ें आपस में कनेक्टेड होती हैं और let go करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है आगे बढ़ने के लिए। तो इसी से ही रिलेटेड इश्यूज, मसले रह सकते हैं। और यहाँ पे ऑलगीज का कार्ड कहता है कि आप बहुत कॉशियस होके, बहुत कॉन्शियस होके चीज़ों को डील कर रहे हैं। कहीं आपको ऐसे लग रहा है कि आप खुद को प्रोटेक्ट करें, कहीं आप डिस्ट्रैक्ट ना हो जाएं, डिविएट ना हो जाएं, कहीं कोई प्रॉब्लम ना हो जाए, कहीं you know negative हो सकता है लोग आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हैं या फिर आप जल्दी चीज़ों को लेकर नेगेटिव हो जाते हैं। तो ये जो नेगेटिव एनर्जी है, नेगेटिव लोग हैं, ये आपके ऊपर हावी ना हो, इनकी वजह से आप अगेन मैं कहूँगी अपने मकसद से ना डिविएट हो जाएं, नेगेटिव लोगों की वजह से या फिर negative thought process, negative belief system की वजह से। तो इस नेगेटिव एनर्जी, नेगेटिव लोगों को आप अपने ऊपर हावी नहीं देने करना चाह रहे हैं और कहीं इन्हीं चीज़ों से खुद को प्रोटेक्ट करते हुए दिख रहे हैं, कॉशियस कॉन्शियस होकर चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए फेटेड मीटेड मीटिंग का कार्ड कहता है कि किसी इंसान से आप मिल सकते हैं जो आपके लिए काफ़ी एक अच्छे दरवाजे खोल सकता है या खोल सकती हैं। अब देखिए ज़रूरी नहीं होता कि ये जो इंसान है ये बहुत एक ब्यूटीफुल एनर्जीज ही आपके लाइफ में लेकर आएँ। मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होता है कि ये चैलेंजेस लेकर आते हैं, लेकिन ये चैलेंजेस बहुत बड़ी-बड़ी लर्निंग्स हमें देते हैं या फिर मैं कहूँगी बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग्स हमें देते हैं। तो at the end of the day हमारा गेन ही होता है, हमारा फ़ायदा ही होता है। तो यहाँ पे देखिए फिर से मैं कहूँगी फेटेड मीटिंग का कार्ड कहता है आप किसी से मिलेंगे। इनिशियली अगर उस इंसान से मिलकर आपको ग्रेट फीलिंग नहीं होती है या फिर आपको लगता है इनकी वजह से चैलेंजेस हो रहे हैं, या फिर अगर ग्रेट फीलिंग होती है आपको लगता है भाई इन्होंने तो बड़े सारे आपके लिए दरवाजे खोल दिए, बड़े सारे आपके मसले सॉल्व कर दिए, इनकी वजह से बड़ी सारी आपकी प्रॉब्लम्स हल हो गई, तो दोनों ही सिनेरियो में एंड रिजल्ट इनकी वजह से अच्छा ही रहेगा। फिर से बता दूं, इनिशियली नहीं अच्छा है तो जो भी चैलेंजेस आ रहे हैं वो इतनी लर्निंग दे रहे हैं कि एंड ऑफ द डे आप चीज़ों को बेहतर कर पा रहे हैं, अपने गोल अपने मकसद को अचीव कर पा रहे हैं। और अगर अच्छा है तो फिर तो बढ़िया ही है, कोई बात ही नहीं है। और यहाँ पर देखिए हाउलार नहीं, sorry I am I am sorry, हाउगालाज, I sorry pronunciation can be wrong क्योंकि मैंने स्पेक्स नहीं पहने हुए हैं तो मुझे दिख नहीं रहा। बट ये कार्ड कहता है कि कुछ चैलेंजेस रह सकते हैं और बहुत इजी जो भी चीज़ को आप इंजॉय करते हैं या जिस चीज़ के लिए आप बहुत पैशनेट हैं उसको अचीव करने की जर्नी नहीं रहेगी। और यहाँ पे अगेन चैलेंजेस रहेंगे। यहाँ पर पेज ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा आपकी तरफ से या तो इमेच्योर एनर्जीज हैं या फिर आपके वर्क फ्रंट में कोई इंसान है जिनकी इमेच्योर एनर्जीज हैं और इसकी वजह से चैलेंजेस रह सकते हैं। लेकिन जो भी इश्यूज मसले हों आप बहुत विजडम के साथ, बहुत लॉजिकली, बहुत माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं। और देखिए मुझे लगता है कि जब भी, भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, अगर सिक्स इयर्स के बाद देख रहे हैं तब भी, और अगर छः महीने के बाद देख रहे हैं तब भी, जिस पॉइंट ऑफ टाइम से आप देख रहे हैं उससे next six to eight months के लिए ये रीडिंग एप्लीकेबल है। और उस टाइम पीरियड में बहुत कुछ ग्रेट अचीवमेंट्स नहीं होती हुई दिख रही हैं, बहुत कुछ you know अपने गोल अपने मकसद से रिलेटेड अगेन आप नहीं अचीव करते हुए दिख रहे हैं।
कुछ चैलेंजेस रहते हुए दिख रहे हैं, लेकिन जो दो अच्छी चीज़ें होती हुई दिख रही हैं, एक तो किसी इंसान से आप मिल रहे हैं जो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे, सपोर्ट करेंगे आपके मकसद को अचीव करने में, और दूसरी चीज़ कि या तो यही इंसान बहुत वाइज हैं, बहुत इंटेलिजेंट हैं और ये आपको हेल्प कर रहे हैं, या फिर आप बहुत ही विजडम के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। और देखिए at the end of the day अगर हम वाइजली चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर जो भी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस हैं उसमें हम अपनी विजडम रखते हुए चीज़ों को डील कर रहे हैं, तो फिर हम लॉन्ग रन में अपने गोल, अपने मकसद को अचीव कर लेते हैं। तो ये दो चीज़ें अच्छी होती हुई दिख रही हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में मुझे नहीं दिख रहा कि जो आप चाह रहे हैं उसको आप उस तरीके से अचीव कर पाएंगे। तो ये थी Pile 3 आपकी रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।